मिरो आत्मियत आज़ो कर्शन्सार घट्ना क्रमगु विशों तर्चा मार्छों राजो मृतिव सिछ्छा मृतिव की होता ह। जो शरीर छुटि पछी आमिक तहां जान्छों की हुन्छों की भोग्छों जब यो शरीर रहां देना तो रहां छक्ये तो कि सेष रहां छो तो सेष रहे को त्यों अस्थित्तों की हो इसको अस्थित्तों की हो यो सभी बारे मां तो मानिसले जी जाने को छो इसको आधा भाग जाने नूँ आमिले जाने नूँ तो इसले मानिसले इसरी स्विकारियों यो जानना नहीं न सकीने सक्ते हो एक मात्र सत्य यो हो जो जानना नहीं सकीन देना ती हो शरीर छोटे पची के होंचा यो कितिने जोटो एक ठेक संगा जानना सकीने नहीं यहीं बारे उसले जीवन लाई ठेक संगा जानना शक्नी छाईना तरह म्री टुलाई ठीक संगा जानना सक्ते हो यो अनुभाव मा मात्रा होंच यो जीवन मा नहीं अनुभाव गर्ना सक्ते हो अथा सभई भंदा जानना सजीलो लो जाननाई पने अनिवारे विशे नहीं शरीर छुटे पची क्योंचा तो यो जस्तोले पनी जानना सक्ता छो यो शारेरीक अपांगता भयको लेनी जानना सक्ता जसको आखा छाईना जसले देखेर जाननाँ पने थीवा जसको कान छाईना जसले सुनेर जाननाँ पने थीवा यो होई यो सभाईले जानना सक्ता छो शरीर को अपांगता भयको लेनी जानना सक्ताछ तो यो सबे भन्दा सरल थियो जानना सकने थियो फिरी मानिसले एसलाई नहीं जानना नहीं नसकी नहीं बनेर स्विकारे हो यहां भोल भायेगो यो भोल हो रग एसलाइ बदलनु पानेच पहीला एसलाइ बदलनु पानेच कि मानिसले जान नहीं परने जाननु नहीं परने सिच्छा ज्यान एदी तक केही छा भनेती हो मिरीतियु सिच्छा शरी छुटे पची के होंचो तियो कुरा जाननु नहीं परनेच तियो अनिवारे ज अनिवारे सिच्छा लाई अनिवारे आवसेक्ता लाई हानिले छोड़ी दियूं तो जिबन अपांग भायो तो जिबन चुक्यों यहीं जिबन को चुक भाये को यहीं जिबन को भोल भाये को अब यो भोल लाई सुधार ना सक्छों अब जो शरीर माँ छों अब आउने शरीर ले पनी तो अनुकुलता पाऊस तो बाता बरों पाऊस मृत्यू सिच्या अब इसको लागी हमिले दुई योटा अनुभव लाई आमुने सामुने माल्यां एवटा हो बाहिरी कारेमा कारेरत रहंदा को इस्थिति रह और को हो बाहिरी कारेमा कारेरत न रहंदा को इस्थिति ति बौधिक रूपली होस या सरीरिक रूपली जिसुके रूपली होस कारेरत न रहंदा को इस्थिति ति हो सरीर छुटे पची को अवस्ता प्रेता हो कारेरत इस्थिति अब इद्वी आयामलाई जिबनमा इस पस्टत द्वी भाग लगारा छुट छुटे अनुभव गन पनेच इद्वी एक साथ अनुभव भय पनेपनी इसलाई ठीक संग जानना सकने चाहिनु इद्वी एक साथ अनुभव मा आउँ दैना इन्दा बेगला बेगले अनुभव करनु पर्छुट इन्द इहरको बेगले अस्टिप्तो छुट आपने इस्थान्च जस्त एउट पर्माणुमा पर्टोन रए इलेक्टोन को आपनो इस्थान्च ती अभिन्या चन्या अभिन्या तालाई आपनो इस्थान्मा जाननुपने हुन्च न्यूट्रोन रए न्यूट्रोन के स्थान्मा जाननुपने हुन्च पोटोन लाई पोटोन गे स्थान एदी नियुटोन रोपोटोन एक आपस मा जुदियो भनिके हुन्छ आमरो घर मा जोन इलेक्टिसीविटी छा एसमा पलस्त्र माइनस टेक्ठाउमा लियायो भनिके हुन्छ नियुटोन लाई आपस नहीं ठाउम बाट जानुपने छा पोटोन लाई आपस नहीं ठाउम बाट जानुपने छा एलेक्ट्रोन लाई आपस नहीं ठाउम बाट जानुपने छा एसरी नहीं बाहरी कारेरत इस्तिती माने इसको छुट्ते अस्टितो बाता जानुपने शेया अर्था बाता जानुपने श जुनका कारेरत न हुदा को distinctी न रहां दा कोamer fast performance कर आमेक कारे मान जे रहं छों तेवो न रहं दा को इस्तिति न गर दा को इस्तिति न गर नुँको इस्तिति यता होनु को इस्थिति यता नहुनु को इस्थिति बिल्कुल है नहुनु शरीर मान नहुनु और कारे रत नहुनु इन दोही इस्थिति लाई बेगला बेगले जाना पने चेंगा अजही तीन इस्थिति लाई जो दुबही बाटा भिन्नाच ना श्थित्य गत्य ना जगत्य गत्य बेलकुले बेगले मुट्य इस्थिति इत्तीन इस्थिति लाई बेगला बेगले जानना पानेचा पोटोन को इस्थिति इलेक्टोन को इस्थिति रण न्यूटोन को इस्थिति बेगला बेगले जानना पानेचा जस्ता हमििली शाश्ता दीरूपा जान्दा छो म जाग्रत, सोपन, शुषुप्ती, इरग तुरी अबस्ता इतार आवस्तालाई ठीक संग जाननो पर छो इसलाई ठीक संग नियाल। एद्धि हमिली आचलाई नहीं ठीक संग बोध कर How gonna music यो सरीर छुटे सब्सिक के हुन्छा उपाने अवस्ता बोध गर्न सक्क्न इस्थिती बनाई दियोस। तो पहिला ध्यान लाई अनिवारे बनाउं अनिवारे सिच्छा ध्यान मा जानों को लागे। तो अब मृतिव सिच्छा को लागे। ध्यान सिखाऊं। बच्चा बाते ने पांच साथ भर्ष को उमेर माने ध्यान लाई जोड़ों जिवन मां। तो उसको नैसर्गीक रूप मान। जुन बहिर भित्र को सार रूप को जुन सुभावीक। संतुलन जो यो कायमी रहोस। आजको युवा काल मान, आजको जीवन काल जुन छुन। इसमा हमें पून इयांत्रिक रूप मान गई सकेगा छु। तियो आपांगतामा, तेहां सार छाइन। युवड़ा सान बच्चामा तियो जुन सार को सुगन्द छु। तियो अलिकती ठुल भायबशी तियो सुगन्द हराऊंच। ततए पांच वर्सको उमेरमानेहीं ध्यान, जुड़न सकेगा उपने तियो bonos, तियो संतुलन काईम त्य। तियो 54 वर्सको उमेरमान ध्यान को गई रायमाना सहाजुंच। तियो गई रायमानेहीं, हो म्रित्युको आबस्था.. अब ऐसे लाइने ठीक संगा जानू मेरी क्यों मुदा क्यों हुण शरीर छोड़ा क्यों छुठे राजान छु एस लाइट ध्यान द्यों हामी इच्छा रथ चाऊं इच्छा मां आमीले इच्छा रहा हामीले जुन रुपमा जे पाउनों को लागी विक्रीत रुपमा उपयोग में ले आएका छों पहिला तो इच्छा को सुभाविक आयाम लाई जाननू पर इच्छा यवटा सकती हो जस्तो रीष आउंच रीष को बेग रीष को उर्जा यहां अनेक उर्जा अच्छा पनी इच्छा पनी इसती एक उर्जा हो तो यू इच्छा राई एदे हमीले सदू पयोग गर न सके नव पने यहां इसको फाली इच्छा बन्थ यू ब्लेग रुपमा फाली इच्छा मां लाग दाछ। येसको दुरुपयोग भनेको इच्छाको डुरुपयोग भनेको एकतर फी उपयोग मात्रेको जसले फलिक छालाई निर्मान गर्च तो एकतर फी उपयोग भनेको बाहेरी कारे मा मात्रे शारीरी कारे मा मात्रे बेभारिक तामा मात्रे एक पक्षी उपयोग भयो इच्छा को रधियां फलिक छा भयो तो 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 विक्रीद भयो तो शड़ियो तो दुरगंदित भयो तो विक्रीद भयो अब तेसको तो नारेक कि जिवन को आजानी जुन सफेता मछं येशको येही दुरघंदित येही विक्रित इस्थिति हो इहां छुटियो के इहां सार छुटियो जिवन को विकास मा लागनु पने थे इच्छा सकती तब तियो बंद भयो जिवन को विकास को आयाम नहीं बंद भयो शार लाई जानन इच्छा सक्तिली शार लाई जानने इच्छा पनी उतिनी रहनु पर्थियो तो शार शार तर्फ को द्वार नहीं बंद भयो शार तर्फ छुट्यो तो यहां जिवन को विकास थियो तियो बंद भयो इवड़ा पाटो छुटे रगवाए बची तो जिवन को विकास ने बंद हुँँच आमी एप्तर भी भयों यांत्रिक भयों बिक्रीत भयों विक्रीत अबस्था मां इच्छाले फलिच्छा जायो अब यो फलिच्छा सबई भंदा घात खुन्च यही फलिच्छा को विक्रीत अबस्था नहीं शरीरी छुटी पच्छी हामेली ले रजान्थों यो जती नरक अरुक कही पनीच्छे यही नरक किये तहामेली तेहां भोकनी हो जब इच्छा सही ते गयो तही पनी फलिच्छा मां लागेकू चेतना फलिच्छा त्यों मन त्यों आसा इसको डल्लो जो शरीर छुटे पची जान्थो तो ते शरीने भोवनों पच्छा तेहां बदलीने साधन अब छुटे हो पेकारों आखाको तेहां बिल्ल्कुलाइ सुद्धा रूपमां जान्थ 수도 अबब इहां शरीर छाय सुइए कि शुरुमां आनी हाले लैं वदलना सक्तें इच्छा लाई पूर्या गाना संतें एच्छा को हल ना सक्तें ape तो साधन नहीं छुट्यों, अब शरीर संग चाहिना मुपने तो इच्छय मात्र गयो, तो इच्छय को डल्ड तो भाइब्रेशन, तो चेतन इस्थिती गयो, तो चेतन इस्थर गयो, तो विक्रीर अबस्था को डल्ड गयो, तो नारक कियेता यहीं शुरू हुनच, यहीं भोवन परच, तिहां बदलने आयाम नहीं छुट्यों, अब तिहां बुद्धी काम मा आउदैन, विवेक काम मा आउदैन, शरीर सहित छपने मात्र बुद्धी र बुद्धी र बुद्धी ले एसलाई हल गर्ने थियो, एसलाई रुपांतर गर्ने थियो, तिहां पूर्या गर्नो को लागी लागने थियो बिवेक बुद्धी, अब तिहां बुद्धी बिवेक काम मा आउदैन, अब तिसले काम नहीं गर्दैन, शरीर एंत्र नहीं छान, एक भाग नहीं छान, अब तिहां अपांग ता गयो, इच्छा मात्र गयो, आसा मात्र गय तयो भाइब्रेशन घात खुन लागे, आफ नुको लागे तो नारा किया उन्हम् Vet अलियो ona इच्छा नहीं कोसा आइ फैल खाल कू नारा किया का हारा मैं जो हाम्ही सपð।, कहो प्रफ। कि ए सबाठीयादा बताि आंताई लोभ मा आसा मा इच्छा को जुन बिक्रीद अबस्ता हो अभिलासा मा भली ज्छा मा तो हमें तीब्र रुप मा लागदच हो तो यू कसरी भयो नरक यू सवाल उठना सक्छ यू जानना को लागी यू भगना को लागी कि मरनो नहीं परने छा कि होसियारी मा आउनु परने छा अब जागरण मा आउनु परने छा अब सचे तता मा आउनु परने छा अब त्यों विशुद्ध तता मा आउनु परने छा अब मानब्वी सम्वेदन सिल्था मा आउनु परने छा इदे आयों भने त्यों नारकी यू हो भनेर जानने छों या जब हामी शरीर लाई छोटे कवस्था मा आउने छों जानने छों या मरे र जानने छों तेहाने त्यों भोगने छों त्यों चितका हार रथा होने छों यो नारग किये ता हो भनेर पहले तो हमी नारग किये जिबन में छों तो यो नारग हो भनेर हम लाई था हार हो दाएन आजए आज हामी जुण जिबन मा छों त्यों जीबन नारग किये जिबन हो यामी शर गिये थेति मा छाईनम 16 अनन्दमा छाईनम अदियो शạnुमा छाउनम त्यों छा luc में उखे पुकार मा छों चितकार मा छों हामीले मांच हाउने इस्षोर उछ अम्च हाईने उसलिये देवह हामीले आज़र्पने माघी रहेका छों तो इस्थित तो इस्तितत आजबने हमले मागी रहेका छों पनी हमें नारैकी इस्तिति में छों फनेरा स्वीकार हों तो इस्तो हमिला लाक देने हमें अभ्यस्त छों तो यो दुख्षमा पनी हमें एती सचीले जानने वला छैनों इहीं आम रूब बानी भई सके कुछ, आम इले इसलाई नी शुर्ग ठानी रहेगा छो तो फेरी मेले जुन शुर्ग को बारे में ब्याख्य करें, तो जानने आया आम नहीं, यो अभेश्त मानी शुर्ग छाई ना, तो सबी बंदफाए कुछ तो अब हुसियार हो, सचेध हो, जागरूद हो, परस हुसियारी मात्र राख न सके उफ़ने, इसे ही कुछ बल ले, तेस इस्तिती सम्मली रजाना न सकीने चाई, अतहा, मित्यु सिच्चा अनिवारे होज, त्यो जिबन माने, भोग न को लागी, देख न को लागी, जानना को लागी, तो जब मृत्यु लाइ, जानने चाउं, भोग ने चाउं, एस लाइ, पिवने चाउं, तो जिबन को पूनता एस में इचाउं, आजा को मानिसले, आजा सम्मा को मानिसले छुटा एको, यो आधा पाटो लाइ, जोड़ं, पिवने जीबन को पूनता कायम गरों, भाया, मिरत्यु लाइ पने जानना सकेच, मिरत्यु लाइ, जाने पछेने चीबन को पूनता होंच, आजा को लाइ ये देने,